नमस्कार किसान मित्रों किसान मित्रों, यदि motha ghas की समस्या से आप परेशान हैं, आपकी खेतों में बार बार या आपकी फसलों के अंदर बार बार motha ghas उगाता है, देसी भाषा में इसे भादा भी कहा जाता है, कुछ कुछ स्थानों पर भादा कहते हैं, कहीं कहीं पर motha ghas इसे कहते हैं, कहीं कहीं पर मोथा ही बोला जाता है। motha ghas की समस्या से यदि आप परेशान हैं तो इसका रामबाण इलाज Bharat Certis agri science limited company ने ढूंढ लिया है। इसके बारे में जानते हैं कि किन किन फसलों में इसको डाल सकते हैं और इसकी मात्रा क्या है, इसको कब डालना चाहिए, किस स्थिति में डालना चाहिए, सारी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से आपको मिलेगी। किसान मित्रों, यदि आप motha ghas की समस्या से बहुत परेशान हैं तो इसका रामबाण इलाज आ गया है और अब motha ghas की समस्या से परमानेंट निजात आपको मिल सकती है किसान मित्रों इस दवा के प्रयोग से। जब आपका खेत खाली पड़ा हो और खेत में नमी की पर्याप्त मात्रा हो तब आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, इसका प्रयोग कर सकते हैं। इसका प्रयोग आप तीन दशमलव छः ग्राम प्रति पंद्रह लीटर पानी के हिसाब से घोल बनाकर motha ghas पर स्प्रे करें। स्प्रे करने के लगभग 10 से 12 दिनों तक कोई अंतर आपको मालूम नहीं पड़ेगा। 12 दिनों के बाद में आपको ये थोड़ा थोड़ा पीला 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 पड़ने लगेगा पौधा, हरा की बजाय पीला पड़ने लगेगा पौधा और पच्चीस, बीस से पच्चीस दिनों में लगभग ये पीला पड़कर सूख जाएगा। जितना आप लंबा समय देंगे उतना ही आपके लिए फ़ायदेमंद है, क्योंकि motha ghas की जड़ें इतनी मजबूत होती हैं, इसको गलने में सड़ने में लगभग 20 से 25 दिन लग जाते हैं। तो जितना लंबा से लंबा समय आप दे सकें आप इसको दीजिए। उसके बाद में यदि खेत में कोई फसल बोई है तो उन फसलों में भी इसका प्रयोग कर सकते हैं। फसलें जैसे आपकी लौकी हो गई, तरोई की फसल हो गई, बैगन की फसल हो गई, कद्दू की फसल है या कुंदरू की फसल है, परवल की फसल है, इन फसलों में इसका प्रयोग आप तीन दशमलव छः ग्राम प्रति पंद्रह लीटर पानी में घोल बनाकर आप छिड़काव कर सकते हैं। एक बार पुनः फिर से आपको बता देते हैं कि किन किन फसलों में इसका प्रयोग कर सकते हैं। इसका प्रयोग आप लौकी में, तरोई में, कद्दू में, करेला की फसल में, उसके बाद आप बैगन की फसल में इसका प्रयोग कर सकते हैं। इसका प्रयोग आप जान समझ लें तभी किसी अन्य फसलों में करें, ताकि आपकी फसलों में कोई प्रभाव ना पड़े, फसलों पर कोई नुकसान ना आए। किसान मित्रों, यदि इस motha ghas की समस्या से आप बहुत परेशान हैं तो आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। Bharat Certis agri science limited company ने अब इसका नाम ऐलान रखा है। एलान जो दवा आती है भारत सर्टीज की, ये दवा motha ghas की पौधे से लेकर जड़ों तक, अर्थात जड़ों को बहुत मजबूती से सुखाने का काम करती है, इसको गलाने का काम करती है। जब motha ghas की जड़ें गल जाती हैं तो motha ghas पुनः उगने में लगभग तीन से चार साल का समय आपको बीच में मिल जाता है, जिससे आप आ, इस दवा का प्रयोग करके आप अच्छी उपज ले सकते हैं और अपने खेतों से motha ghas की समस्या से दो से तीन सालों के लिए छुटकारा पा सकते हैं। किसान मित्रों, ये परमानेंट नहीं माना जा रहा माना जा रहा या बताया जा सकता है कि इसका परमानेंट तीन से चार सालों तक इलाज हो सकता है कि ये नहीं उगेगा, लेकिन इतना ज़रूर कहा जाता है कि इसको डालने से पौधे की जो जड़ें होती हैं motha ghas की, वह पूरी तरह से सड़ जाती हैं, गल जाती हैं, सूख जाती हैं, जिससे motha ghas ख़त्म हो जाती है। यदि आप motha ghas की समस्या से परेशान हैं तो Bharat Certis agri science limited company की जो एलान दवा आती है, जिसका टेक्निकल नेम हेलोसल्फ्यूरान मिथाइल पचहत्तर परसेंट, ये दानेदार फॉर्म में आती है, जैसा कि स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। यदि इसका प्रयोग आप करते हैं तो इसी तरह से motha ghas सूख कर एकदम बिल्कुल नष्ट।